मकाई का चिवड़ा। बारिश की ऋतु हो और ठंडी ठंडी हवा चल रही हो और मकाई का चिवड़ा या बॉयल मकाई कोई दे दे तो बहुत ही मज़ा आ जाता है। Hello friends, welcome back to Rasila Ki Rasoi. Rasila Ki Rasoi में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो कम समय में बनने वाली ये डिश बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं। मकाई का चिवड़ा बनाने के लिए मैंने तीन नंग अमेरिकन sweet corn लिया है। तो मैंने पहले इसे अच्छे से बॉईल कर लिया है और थोड़ा ठंडा भी हो गया है। जब मार्केट से मकाई लाओ तभी खास ये ध्यान रखना है कि मकाई एकदम फ्रेश होनी चाहिए, तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो पहले हम मकाई का दाना अलग कर लेंगे। कोई कोई मकाई को कद्दूकस करके चिवड़ा बनाते हैं, कोई मिक्सी में क्रश करके भी चिवड़ा बनाते हैं। तो मैं इसे काट के चिवड़ा बनाने वाली हूँ। तो हम छुरी की मदद से इस तरह से मकाई को काट के बनाएंगे। तो आपके यहाँ इस मकाई को कौन से नाम से बुलाते हैं? कई स्टेट में इसको भुट्टा बोलते हैं, कई स्टेट में इसको डोडा बोलते हैं, कई स्टेट में इसको मकाई बोलते हैं, कई स्टेट में इसको sweet corn बोलते हैं। तो आपके यहाँ इसका कौन सा नाम है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मुझे सपोर्ट करने के लिए रेड बटन को प्रेस कर दीजिए। तो सारे मकाई के दाने को मैंने अच्छे से अलग कर दिया है। अब इसे हम हाथों की मदद से थोड़ा अलग कर लेंगे। अब थोड़ा सा दाना हम अलग कर लेंगे एक कटोरी में। तो अब हम करेंगे चिवड़ा का वघार। अब गैस के ऊपर मैंने पैन रखा है, उसमें डालेंगे तीन चम्मच जितना ऑयल। अब ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जितना जीरा। अब इसमें हम डालेंगे करी लीव्स और अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। अब इस मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे, थोड़ी देर ऐसे ही भुनेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा यानी आधा चम्मच जितना वाइट तल। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक तिल। ब्लैक तिल बिल्कुल ऑप्शनल है।
वो भी मैं आधा चम्मच जितना डाल रही हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे मकाई का जो दाना हमने बना के रखा है वो। अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। मैंने बॉईल करते वक्त नमक डाला था तो टेस्ट अकॉर्डिंग नमक आप मिला सकते हो। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चीनी। चीनी से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे। अब सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो मिनट मैंने अच्छे से हिलाया है तो चिवड़ा एकदम पक्के रेडी हो चुका है। गैस स्टोव को हम कर देंगे बंद। अब इसमें डाल देंगे एक नींबू का रस ताकि इसका टेस्ट एकदम लाजवाब बन जाए और अच्छे से हम नींबू के रस को मिक्स कर लेंगे। तो चिवड़ा बनके एकदम रेडी है। इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो हो गया ना आपको भी खाने का मन, तो आप भी झटपट बनाइए ये रेसिपी। और मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरी चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।